हेलो बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ भारत में राष्ट्रवाद। इससे पहले मैं आपको एक मोटिवेशनल वीडियो के बारे में बताने वाला हूँ कि मेहनत करने वाले विकास करते हैं, सफल वही रहते हैं जो प्रयास करते हैं। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ भारत में राष्ट्रवाद है। इसका पहला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1914 में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1914 से 1918। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, विश्व युद्ध में हुए रक्षा व्यय की भरपाई के लिए ब्रिटिश शासनों ने क्या कदम उठाए? तो बच्चे आपको पता होगा, करों में वृद्धि कर दिया गया, सीमा शुल्क बढ़ा दिया गया, आय शुरू, आय कर शुरू कर दिया गया। तो इसका राइट आंसर फोर्थ नंबर हो जाएगा इनमें से सभी। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहा है कि विश्व, हाँ, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसके द्वारा औपनिवेशिक शासन में लोग, लोगों को सेना में शामिल करने के लिए मजबूर किया जाता है? तो उस प्रक्रिया को जबरन भर्ती कहते हैं, जिसमें युवकों को जबरन भर्ती कर लिया जाता है सेना में। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ग्रामीण इलाकों में लोग, लोगों के गुस्से का क्या कारण था? तो आपको पता होगा, अभी मैंने बताया कि युवकों को सेना में जबरन भर्ती कर रहा तो उससे ग्रामीण वाले लोग गुस्सा थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one, option number one. बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या बोल रहा है कि 1918 से 1920 में भारत में कौन सी महामारी फैली? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लू, फ्लू बीमारी फैली थी। चलिए बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 1921 की जनगणना के अनुसार दुर्भिक्ष और महामारी के कारण लगभग कितने लाख लोग मारे गए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अपना संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? तो आपको पता होगा कि सिद्धू और कानू, सिद्धू और कानू संथाल विद्रोह के नेता थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? आपको पता होगा कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ठीक है, अठारह सौ पचासी किसमें दिख रहा है? ऑप्शन नंबर वन। तो option number one right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सत्याग्रह के विचार में किस बात पर जोर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि सत्या की शक्ति का आग्रह और अहिंसक विरोध। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बापू किन्हें कहा जाता है? तो आपको पता होगा कि बापू महात्मा गांधी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। और आपके लिए क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका कब गए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन अठारह सौ नाइन्टी थ्री यानी अठारह सौ तिरानवे। चलिए, और ये इस प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन है और आपको इसका उत्तर देना है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह। चलिए मिलते हैं किस नए नए वीडियो में।